ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। संत गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा रचित Sri Ram Charit Manas के उत्तरकांड से संबंधित विभिन्न पदों की व्याख्या की इस श्रृंखला में आज मैं और एक पद की व्याख्या करने जा रहा हूँ। अब विभिन्न लोगों की अयोध्या से विदाई होते वक्त और किस किस का, खासकर निषाद राज की जो विदाई किस प्रकार हुआ, अब इस पद में सबसे पहले गोस्वामी तुलसीदास जी के शब्दों में पद देखेंगे, पद के साथ साथ पद की व्याख्या भी देखेंगे। पुनि कृपाल लियो बोलि निषादा, दीन्हे भूषण बसन प्रसादा। जाहु भवन मम सुमिरन करेहू, मन क्रम बचन धर्म अनुसरेहू। तुम्हि मम सखा भरत सम भ्राता, सदा रहेहु पुर आवत जाता। बचन सुनत उपजा सुख भारी, परेव चरन भरि लोचन बारी। चरन नलिन उर धरि गृह आवा, प्रभु सुभाव परिजनन्हि सुनावा। रघुपति चरित देखि पुरबासी, पुनि पुनि कहहि धन्य सुख राशि। राम राज बैठे त्रैलोका, हर्षति भय गए सब शोका। बयरु ना कर काहू सन कोई, राम प्रताप विषमता कोई। बरनाश्रम निज निज धर्म निरत वेद फत लोग। चलहि सदा पावहि सुखहि नहीं भय शोक न रोग। देखिए अब क्या क्या हो रहे हैं। देखिए, पुनि कृपाल लियो बोलि निषादा, दीन्हे भूषण बसन प्रसादा। जाहु भवन मम सुमिरन करेहु, मन क्रम बचन धर्म अनुसरेहु। देखिए फिर कृपालु अत्यंत दयालु करुणा निदान प्रभु श्री रामचंद्र जी ने निषाद राज को बुला लिया और उसे आभूषण वस्त्र प्रसाद में दिए। भगवान जो भी देते हो तो प्रसाद ही है। फिर कहा अब तुम भी घर जाओ, वहाँ मेरा स्मरण करते रहना और मन वचन तथा कर्म से धर्म के अनुसार चलना। देखिए प्रभु जी के वाक्य हमारे लिए इतनी अनुसरणीय है कि उन्होंने साफ-साफ बता दिया है कि मन वचन और कर्म से धर्म के अनुसार चलना वही प्रभु की पूजा है। तुम्हें मम सखा भरत समभ्राता।
तुम है मम सखा भरत सम भ्राता, सदा रहे हो पुर आवत जाता। बचन सुनत उपजा सुख भारी, परेव चरण बरि लोचन बारी। तुम मेरे मित्र हो और भरत के समान भाई हो, अयोध्या में सदा आते जाते रहना। यह वचन सुनते ही उसको भारी सुख उत्पन्न हुआ, नेत्रों में और अत्यंत आनंद और प्रेम के आंसुओं का मतलब प्रेमाश्रु जल भरकर वो चरणों में गिर पड़ा। चरण नलिन उर धरि गृह आवा, प्रभु स्वभाव परिजनन ही सुनावा। रघुपति चरित देखि पुरबासी, पुनि पुनि कहाँ ही धन्य सुख राशि। फिर भगवान के चरण कमलों को हृदय में रखकर वो घर आया और आकर अपने कुटुंबियों को उसने प्रभु का स्वभाव सुनाया। श्री रघुनाथ जी का यह चरित्र देखकर अवधपुरवासी बार बार कहते हैं कि सुख की राशि श्री रामचंद्र जी धन्य है। राम राज बैठे त्रैलोका, हर्षत भय गए सब शोका। बयर न कर काहु सन कोई, राम प्रताप विषमता कोई। श्री रामचंद्र जी के राज्य पर प्रतिष्ठित होने पर तीनों लोग हर्षित हो गए, उनके सारे शोक जाते रहे, कोई किसी से वैर नहीं करता। प्रभु श्री रामचंद्र जी के प्रताप से सबकी विषमता मतलब आंतरिक भेदभाव अपने आप मिट गई। वर्णाश्रम निज निज धर्म निरत भेद पत लोक, चलहि सदा पावहि सुखहि नहीं भय शोक न रोग। देखिए सब लोग अपने अपने वर्ण और आश्रम के अनुकूल धर्म में तत्पर हुए। यहाँ देखिए मैं एक बार बताना चाहता हूँ, यहाँ कोई किसी का ये नहीं, जब सब लोग अपने अपने कर्म से अर्थात जिसकी अपनी प्रतिभा से जो जिसके लिए योग्य है वही काम वही हमारा वर्ण और आश्रम है, इसके अनुरूप धर्म में तत्पर हुए सदा वेद मार्ग पर चलते हैं और सुख पाते हैं। उन्हें ना किसी बात का भय है, ना शोक है और ना कोई रोग ही सताता है। यही प्रभु का बताना है। और यहाँ इस पद का और एक बार मैं संक्षेप में बताना चाहता हूँ। तब दयालु अत्यंत कृपालु प्रभु श्री रामचंद्र जी ने निषाद राज को बुला लिया और प्रसाद में अनेक वस्त्राभूषण अर्पित किए और ये भी सूचित किया कि अब तुम भी घर जाओ और जाकर वहाँ मेरा स्मरण करते रहना। और कैसे मन वचन तथा कर्म से धर्मानुकूल आचरण करना, जो धर्मानुकूल आचरण ही भगवान का स्मरण है।
तुम मेरे सखा और भरत के समान भाई भी हो। अयोध्या सदा आते जाते रहना। आप ऐसे अभी गए हैं, ऐसी कोई बात नहीं, आप आते रहना। यह सुनते ही उसे अत्यंत सुख और प्रसन्नता का अनुभव हुआ। नेत्रों में प्रेमाश्रुओं का जल भरकर वह प्रभु के चरणों पर गिर पड़ा। प्रभु श्री रामचंद्र जी के चरण कमलों को हृदय में धारण कर वह घर लौट आया और यहाँ आकर उसने अपने संपूर्ण परिवारजनों को प्रभु का स्वभाव सुनाया। प्रभु श्री रामचंद्र जी के इस चरित्र को देखकर सभी साकेतपुरवासी बार-बार कहते हैं कि सभी सुखों की राशि प्रभु श्री रामचंद्र जी धन्य हैं। जैसे श्री रामचंद्र जी के सिंहासन पर प्रतिष्ठित होने पर तीनों लोक प्रसन्न हो गए, उनके सारे शोक संताप अपने आप मिट गए हैं। कोई किसी से वैर नहीं करता। प्रभु श्री रामचंद्र जी की महिमा से सबकी विषमता अर्थात भेदभाव अपने आप समाप्त हो गए रहे हैं। जब राम राज्य में सब लोग अपने अपने वर्ण और आश्रम में, यहाँ इसका मतलब क्या है कि जो जिस काम करने योग्य है वो काम कर सकते हैं, वही हमारा वर्ण है, वही आश्रम है। वे सदा वेद पथ पर चलकर सुख पाते हैं। उन्हें प्रभु के जो मानते हैं, प्रभु के अनुसार, प्रभु के वचनों के अनुसार जो आगे बढ़ता है, मतलब श्री रामचंद्र के कहे अनुसार जो चलता है, उन्हें न भय है, न शोक, न कोई रोग ही नहीं। जय श्री राम, जय श्री राम।